जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। तो आज हम लोग बात करेंगे air Around Us. जो हमारे आसपास एयर है उसको हम लोग पढ़ेंगे, समझेंगे एयर है या नहीं है, या किस फॉर्म में हम एयर कैसे फील करते हैं। तो ये आपका Class 6 का चैप्टर नंबर 11 है, ये लास्ट चैप्टर है। इससे पहले हम लोगों ने चैप्टर 1 to 10 तक कर रखा, जो कि प्लेलिस्ट में अवेलेबल, आप उसको भी देख सकते हैं। तो आज हम लोग चैप्टर 11 को स्टार्ट करते हैं, air Around Us. हम लोगों ने चैप्टर 6 में पढ़ा था कि जितने भी लिविंग थिंग्स है सबको एयर चाहिए, ठीक है। बट क्या आपने कभी एयर को देखा है? अगर जिसने एयर को देखा है वो कमेंट करे कि हाँ मैंने एयर को देखा है, ठीक है। एयर को हालांकि किसी ने नहीं देखा, लेकिन हाँ हम एयर क्या करते हैं, एयर के होने का हम फील करते हैं, उसके प्रेजेंस को हम लोग फील करते हैं बहुत तरीके से। जब पेड़ के पत्ते हिलते हैं या जब कपड़े हम लोग जो टांगे सूखने के लिए वो फड़फड़ाते हैं तो हमको पता चलता है कि अब हवा चल रही है। जब हम घर में फ़ैन को स्विच ऑन करते हैं तो हमारे जो हमारे बुक और कॉपी के जो पत्ते हैं उड़ने लगते हैं। जो मूविंग एयर क्या करता है, <clears throat> जो हवा चलती है तो हवा ही है जो हमारे पतंग को उड़ाती है। हम लोगों ने एक्टिविटी 3 किया था, कौन से चैप्टर 3 में, जो जिसमें हम लोगों ने उनोइंग के थ्रू क्या किया, डस्ट को अलग किया था। तो सैंड है, सैंड में आपका सैंड किस में था, 100 डस्ट में था। तो 100 डस्ट में से हम लोगों ने सैंड को अलग किया था, किस प्रोसेस से, उनोइंग। और उनोइंग के लिए क्या चाहिए, एयर चाहिए। Winnowing is more effective in moving air. जब हवा चलेगा तभी ना हम जो उसमें डस्ट पार्टिकल उसको अलग कर पाएंगे। आप लोगों ने कभी देखा जब हवा चलती है, जब बहुत आंधी तूफान आता है तो क्या होता है, जो पेड़ है उसको, वो पेड़ को कभी कभी जड़ से कबाड़ देता है। अपरूट ट्री मतलब कि किसी भी पेड़ पौधों को जड़ से कबाड़ देना। And blow off the roof tops. कभी कभी जो हमारे घर होते हैं, जो छत होते हैं, वो छत भी उड़ा लेके चला जाता है। अगर छत कमज़ोर है आपका और आंधी तूफान आया तो आपने देखा होगा कि छत उड़ जाता है, टूट जाता है। तो एयर को बेसिकली हम देख नहीं सकते, बट इसको हम लोग फील कर सकते हैं अलग अलग तरीके से। घर में फ़ैन ऑन कीजिए तो आपको एयर फील होगा, हवा चलती है तो फील होगा आपको। कपड़े डालिए सूखने के लिए, वो जब उड़ता है तो समझ में आता है कि एयर चल रहा है। ये जो फिरकी, जब इस फिरकी, ये सारे फिरकी जो बने हुए हैं, जब फिरकी को आप जब रखिएगा, जब एयर चलेगा तो उस एयर मूविंग एयर में भी मूव करना शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पे एक्टिविटी 1 दिया गया है कि let us make a phirki of your own. एक फिरकी बनाते हैं हम लोग as per the given instruction, figure 11.2 में इंस्ट्रक्शन दिया गया है। Hold the stick of the phirki and place it in different directions and open area. जो फिरकी को स्टैंड में लेके आप खुले ओपन एरिया में रख दीजिए, जब भी हवा चलेगा तो वो घूमना शुरू हो जाएगा। ये है आपका फिगर 11.2 मेकिंग ए सिंपल फिरकी। इस तरह से आप कटिंग करके बना सकते हैं।
Move it little back and forth, थोड़ा सा इसको आगे पीछे घुमाइए तो देखिएगा जो फिरकी है आपका रोटेट होना शुरू हो जाएगा। What makes फिरकी रोटेट? Moving air isn't it. जो ये जो फिरकी आपका घूम रहा है, कैसे घूम रहा है? एयर से घूम रहा है। ये जो आपका देख रहे हैं ये क्या है? वेदर बताने वाला, ठीक है। वेदर, एयर का जो फ्लो है किस डायरेक्शन में है ये बताता है। ये weather rock mean a weather cock, sorry weather cock, मतलब कि जब हवा चलेगा तो हवा के चलने से ये भी घूमना शुरू होता है। हम लोग पता लगाते हैं कि एयर किस डायरेक्शन में मूव हो रहा है। It shows the direction in which the air is moving at that place. ये आपका फंक्शन है किसका? वेदर कोक का, कि हवा का जो मूवमेंट है किस डायरेक्शन में हो रहा है ये आपका वेदर कोक बता देता है। ये खुद घूमना शुरू करता है तो समझ जाएगा किस डायरेक्शन में एयर मूव हो रहा है।
नेक्स्ट हमारा 11.1, is air present everywhere around us. क्या जो हवा है हमारे चारों तरफ है या नहीं, इसको हम लोग एक एक्सपेरिमेंट के माध्यम से समझेंगे। क्लोज your fist, आप मुट्ठी बांध लीजिए। What do you have in your it, तो आपने मुट्ठी बांधा तो आपकी मुट्ठी में क्या था? नथिंग, कुछ नहीं मिला ना। चलिए ट्राई the following activity, चलिए इस एक्टिविटी को करते हैं कि क्या हमारे मुट्ठी में कुछ था कि नहीं था।
तो हम लोग एक्टिविटी 2 को परफॉर्म करेंगे। आपको खाली बोतल लेना है, एम्प्टी बोतल, और चेक कीजिए इसका बोतल के अंदर कुछ है क्या। ऐसा तो कुछ दिख नहीं रहा, चलिए इसको हम लोग पलट देते हैं। क्या इसके अंदर भी कुछ है? जी नहीं, बिल्कुल इसके अंदर भी कुछ नहीं है। तो चलिए चेक करते हैं इसके अंदर वाकई में कुछ है कि नहीं है। तो चलिए देखिए, अब हम लोग इस चीज़ को एक्सपेरिमेंट से प्रूव करेंगे कि इसके अंदर एयर है कि नहीं, ठीक है। इसको हम लोग उल्टा पकड़ते हैं और सीधा बाल्टी के अंदर पानी के अंदर डालते हैं। देखिए इसको हमने डाल दिया पानी के अंदर। क्या बोतल में पानी, क्या बोतल के अंदर पानी गया कि नहीं गया? देखिए बोतल के अंदर पानी नहीं जा रहा। थोड़ा सा हम लोग टिल्ट करते हैं, थोड़ा सा घुमाते हैं हल्का सा, और तब चेक करते हैं पानी जा रहा है कि नहीं जा रहा। देखिए ये बुलबुला जो निकला, जैसे जो बुलबुला निकल रहा है ये एयर के फॉर्म में, ये सारी हवा निकल रहा है। जितना हवा निकल रहा है उतना जो पानी इसके अंदर में जा रहा है। तो इससे पता चलता है कि जो आपका एयर है, एयर आपका स्पेसेस, एयर स्पेस लेता है। देखिए अभी भी पानी जा रहा है, जब एयर निकल रहा है, जितना जितना स्पेस खाली हो रहा है उतना में बोतल के अंदर पानी जा रहा है। एयर बबल के फॉर्म में एयर निकल रहा है, और जब वो जो एम्प्टी स्पेस है उसमें पानी अंदर जा रहा है। तो इससे ये चीज़ समझ में आता है कि एयर जो है, एयर is present everywhere. देखिए छोटा सा डब्बा है, ठीक है, इसके अंदर एयर है कि नहीं चेक कर, अगर एयर होगा तो जाहिर सी बात है इसके अंदर पानी नहीं जाएगा।
तो जैसे हम लोगों ने इसको डिप किया, देखिए इसके अंदर पानी नहीं जा रहा, ठीक है। अब इसको थोड़ा स्लाइटली सा टिल्ट करेंगे, ठीक है, हल्का सा, तो एयर निकलेगा। देखिए अब एयर निकलना शुरू हुआ बबल का फॉर्म में, और जैसे एयर निकलेगा तो स्पेस अंदर में बनेगा, तो वहाँ पर पानी जाएगा। तो इससे प्रूफ होता है कि ये देखिए, तो इसके अंदर पानी जा रहा है, जितना एयर निकला उतना पानी इसके अंदर जा रहा है। तो हम लोगों ने जो एक्टिविटी किया उसमें हम लोगों ने देखा ना, जो आपका एयर था बोतल के अंदर में था, जब हम लोगों ने उसको पानी में डुबोया, जब इस वर्टिकल पोजीशन उसको डुबोया तो एयर आपका बोतल के अंदर था, पानी अंदर नहीं गया। जब उसको हमने थोड़ा स्लाइटली टिल्ट किया, थोड़ा तिरछा किया, तो एयर वहाँ से निकला बबल के फॉर्म में और पानी उसके अंदर में गया। जितना एयर निकला उतना पानी गया। तो इस एक्टिविटी से हम लोग को क्या पता चलता है, जो एयर है वो space, air occupy space, it fill all the space in the bottle. बोतल में जितना पूरा स्पेस को उसने फिल कर दिया था। जब हमने बोतल को टिल्ट किया तो एयर निकलते गया और पानी अंदर अंदर जाते गया, जितने स्पेस एम्प्टी उतना स्पेस में पानी गया। तो आप इस एक्सपेरिमेंट को घर में खुद से करके देख सकते हैं। तो एयर क्या हमारा हर जगह प्रेजेंट है, ठीक है, इसका कोई कलर नहीं होता है और इस no one can see through it, इसको हम लोग देख नहीं सकते। और एयर ट्रांसपेरेंट है। अच्छा, एयर ट्रांसपेरेंट कैसे है? मान लीजिए घर में है, घर मान लीजिए आप घर के कोने में खड़े होइए और अपने भाई को दूसरे कोने में खड़ा कीजिए। सपोज that ये आपका रूम है, ठीक है, यहाँ पे आप खड़े हैं, यहाँ पे आपका भाई चाहे आपके जो भी घर के कोई मेंबर है, तो आप इनको यहाँ पर डायरेक्टली देख सकते हो और इनके बीच में क्या एयर है। तो एयर ट्रांसपेरेंट हुआ कि नहीं हुआ? ट्रांसपेरेंट चीज़ क्या होता है, जब हम किसी भी ऑब्जेक्ट को आर पार देख सकते हैं तो वो ऑब्जेक्ट क्या होता है, ट्रांसपेरेंट होता है। तो यहाँ पर जो एयर है आप दोनों के बीच में, यहाँ जो एयर फिल है आप दोनों के बीच में बहुत सारा एयर होने के बाद भी आप अपने भाई को, अपने दोस्त को यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है, आप यहाँ पे हो तो जाहिर सी बात है एयर ट्रांसपेरेंट है। तो एयर is transparent. जो हमारा अर्थ क्या है, हमारा अर्थ के चारों तरफ एक एयर की पतली लेयर है, that is thin layer of air. और ये जो लेयर है आपका बहुत हज़ारों किलोमीटर फैला हुआ है इसमें अर्थ के सरफेस में, और इसको हम लोग कहते हैं atmosphere. This layer extend up to many kilometres above the surface of the earth. जो हमारा पृथ्वी है, पृथ्वी के ऊपर में चारों तरफ एयर फैला हुआ है, मान लीजिए एक चादर सा बना हुआ एयर का, तो उसको हम लोग कहते हैं एटमॉस्फेयर। जैसे जैसे हम लोग ऊपर जाएंगे तो एयर क्या आपका एयर गेट्स रेयर, मतलब कि हवा जो है कम होता जाएगा। देखिए यहाँ पर now you can think Now you can think mountaineers carry oxygen cylinder with them while climbing high mountains. जब कोई पहाड़ पर जाता है क्लाइंबिंग के लिए तो अपने साथ ऑक्सीजन का सिलेंडर लेके जाता है। क्यों? क्योंकि जैसे आप जितना ऊपर जाओगे उतना जो एयर है आपका कम होते जाएगा, तो आपको सांस लेने में प्रॉब्लम होगा। You will feel difficulty in breathing, so you must carry with your cylinders, otherwise you will suffer. तो एक चीज़ समझ में आया, ये हमारा अर्थ है, अर्थ के चारों तरफ क्या है, एक एयर का लेयर है, ठीक है, एयर का लेयर है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, atmosphere. This is called atmosphere. Next topic हमारा, what is air made of, हवा किससे बना है, ठीक है, what is air made up of. तो चलिए समझते हैं इस टॉपिक को। हवा क्या एक सिंगल सब्सटेंस है। अनटिल the 18th century लोगों को लगता था कि एयर क्या है, जस्ट वन सब्सटेंस है। जो एयर है आपका क्या है, सिर्फ just air is just a single substance. उसके बाद बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किया गया, ठीक है। एक्सपेरिमेंट से ये प्रूव हुआ कि जो एयर है एक सब्सटेंस नहीं है, it not so. Air क्या है, मिक्सचर ऑफ मेनी गैसेस है। Air is a mixture of many gases. जो हम मिक्सचर की बात करते हैं तो जाहिर सी बात है डिफरेंट टाइप्स के गैस होंगे, उसमें कौन कौन गैस हैं। तो let us find out about some of the major component of the mixture one by one. चलिए देखते हैं वन बाय वन एयर किसका मिक्सचर है। तो सबसे पहले एयर में क्या हमको पाया जाता है, एयर में मिलता है आपको वाटर वेपर। जो पहला कंपोनेंट है एयर का क्या है आपका, वाटर वेपर। आप कभी दुकान में जाइएगा, ठीक है, दुकान में जाइएगा तो आप बोतल खरीदिएगा पेप्सी का चाहे कोक वगैरह का। तो कोक को जैसे हम लोग फ्रिज से बाहर निकालते हैं तो देखिएगा जो उसके जो बोतल का सरफेस पे एयर ड्रॉप बन जाता है, पानी के कुछ कण दिखाई देंगे आपको बोतल जैसे बाहर निकालिएगा तो। ये जो एयर ड्रॉप्स आपको दिखाई देते हैं बोतल की सरफेस पे, ये एक्चुअली एयर ड्रॉप आता कहाँ से है? तो हमारा जो एयर है ना, जो हमारे इन्वायरमेंट में कहाँ वाटर जो एयर है हमारा, एयर में आपका वाटर वेपर है। वाटर वेपर जो हो जब ये आपका बोतल के कांटेक्ट में आता है तो वो कंडेंस हो जाता है। जो वाटर जो गैस के फॉर्म में होता है वो किसमें, लिक्विड में कन्वर्ट होता है और वो आपको वाटर ड्रॉपलेट के फॉर्म में इसका सरफेस पे दिखाई देता है। तो we can conclude that water vapour is present in the environment in the mixture of air. वही चीज़ यहाँ आपको बताया गया है कि देखिए जब एयर कंटेन्स वाटर वेपर, ठीक है, when air comes in contact with the cool surface, जब जो आपका जो एयर है, जब इस जो बोतल का जो ठंड बोतल तो आपका फ्रिज से निकला ठंडा है, जब इसके कॉन्टेक्ट में आता है it condense, air क्या हुआ, कंडेंस हो गया and drops of water appear on the cooled surface. जो बोतल का जो सरफेस है यहाँ पे आपका पानी की बूंदें दिखाई देने लगती हैं आपको।
The presence of water vapour is important for the water cycle in nature. तो वाटर साइकिल बारिश होने के लिए वाटर वेपर एक ज़रूरी होता है। वही बताया जा रहा है कि it's very important for the presence of water vapour in the water cycle in nature. तो समझ में आया कि वाटर वेपर जो होता है ये भी एक कंपोनेंट है एयर का। नेक्स्ट कंपोनेंट क्या है हमारा? ऑक्सीजन। अब एयर में क्या होता है? ऑक्सीजन होता है। पहला क्या हम लोगों ने देखा? Water vapour. दूसरा क्या है? एयर में आपका ऑक्सीजन भी होता है। तो इसको हम लोग एक्सपेरिमेंट से देखेंगे, ठीक है। एक्सपेरिमेंट कैसे करना है? एक्सपेरिमेंट को आपको टीचर के प्रेजेंस में करना है। आपको दो कैंडल लेके आना है, ठीक है, दोनों सेम लेंथ का। दोनों कैंडल को आपको क्या करना है, इस टेबल पर फिक्स कर देना है। दोनों को जला दीजिए और जो ये जो कैंडल, एक कैंडल को क्या करना है, उसको ग्लास से ढक देना है। एक सेकंड, थोड़ा सा दिख नहीं रहा आपको। हाँ, ये देखिए ग्लास टम्बलर है, दोनों को पहले जला दीजिए, ठीक है, दोनों जल रहा है। आप एक ग्लास लेकर इसको क्लोज कर इसको ढक दीजिए और ऑब्जर्व कीजिए क्या जिसको आपने ढका है इसको, ये तो ओपन है, ये तो जल ही रहा है, तो क्या ये भी जल रहा है? तो ग्लास आपने इसको ढक दिया तो क्या ये जल रहा था कि नहीं जल रहा था, या फिर ये बुझ गया, तो कितने समय के बाद बुझा, आपको इन चीज़ को ऑब्जर्व करना है। अब देखिए यहाँ पे क्या दिया हुआ, वो सेम चीज़ यहाँ बताया गया, ठीक है। दोनों कैंडल को जला दीजिए, ठीक है, एक को कवर कर दीजिए इन्वर्टेड ग्लास से और ऑब्जर्व कीजिए कि बोथ the candle carefully, क्या दोनों कैंडल कंटिन्यू टू बर्न, क्या दोनों जल रहा है, और कोई गो ऑफ मीन्स कोई एक बुझ गया। तो आपने ऑब्जर्व किया हुआ है कि जो जिसको हम लोगों ने कवर किया था ग्लास टम्बलर से, वो एक्सटिंग्विश हो गया आफ्टर सम टाइम। जिसको आप ग्लास से कवर कीजिएगा वो क्या कुछ समय के बाद एक्सटिंग्विश यानी कि बुझ जाएगा, और वेरस जो दूसरा कैंडल है वो आपका जलता रहेगा, कंटिन्यू बर्निंग। तो जो जिसको आपने कवर किया था वो ग्लास से, वो क्यों बुझ गया? क्योंकि कैंडल को जलने के लिए ऑक्सीजन चाहिए। तो ग्लास के अंदर जितना ऑक्सीजन था कैंडल ने यूज़ किया, फिर ऑक्सीजन खत्म हो गया तो कैंडल बुझ गया।
तो what can the reason for this, क्या हुआ, क्यों कैंडल बुझ गया जो उसको ग्लास हम लोगों ने कवर किया था? It seems that candle got extinguished because the component inside the glass tumbler which support burning is limited.
किसी भी चीज़ को जलने के लिए हमको क्या चाहिए? ऑक्सीजन चाहिए। तो ग्लास के अंदर ऑक्सीजन था तो कुछ समय के लिए कैंडल जला, फिर वो बुझ गया। तो कंपोनेंट क्या था? वही कंपोनेंट आपका ऑक्सीजन था। एक सेकंड, कहाँ गया? हाँ, तो what can be reason for this, think about it. It seems the candle got extinguished because the component inside the tumbler which support burning is limited. यानी कि ऑक्सीजन जो था ग्लास में वो लिमिटेड था, वो तो भाई एक समय आएगा जब खत्म हो जाएगा तो जाहिर सी बात कैंडल बंद होगा। तो इस एक्सपेरिमेंट से आपको समझ में आया कि एयर में क्या है, ऑक्सीजन भी होता है। However other candle is getting continue supply of air. जो बाकी जो दूसरा कैंडल उन्होंने नहीं ढका था उसको जो ऑक्सीजन का जो सप्लाई है वो कंटिन्यू मिल रहा है, तो कंटिन्यू जल रहा है। ग्लास टम्बलर जो ऑक्सीजन सप्लाई था कट हो गया तो बंद हो गया, मतलब बुझ गया। This component of air जो कि सपोर्ट करता है जलने में, बर्निंग में, उसको कहते हैं oxygen.
The component of air which support burning is known as air. तो जो भी हम लोग जलाते हैं ना, गैस वगैरह हो गया, चाहे कोई भी लकड़ी जलाते हैं, उसमें को बिना ऑक्सीजन के हम लोग उसको जला नहीं सकते। तो बर्निंग में किसका हेल्प मिलता है? ऑक्सीजन का।
नेक्स्ट कंपोनेंट है हमारा <clears throat> nitrogen. Nitrogen जो हम लोगों ने एक्टिविटी 3 के जो अभी जो यानी जो हम लोगों ने कैंडल को ग्लास ढका था तो उसमें आपने ऑब्जर्व किया होगा, ये जो आपका ग्लास है, ठीक है, ये आपका कैंडल जो जल रहा था, तो जब कैंडल बुझने के बाद जब ऑक्सीजन ख़त्म होता है उसके बाद भी इसमें कुछ गैसेस अंदर था। Some gases were present after the discontinuation of oxygen, यानी कि कैंडल बुझ गया, ऑक्सीजन ख़त्म हो गया, उसके बाद भी एक गैस इसके अंदर बचा हुआ था। वो गैस क्या था? नाइट्रोजन। कोई चीज़ यहाँ बताया जा रहा है कि in activity 3 what do you observe that air is still present in the glass bottle even after, अभी भी एयर में है ग्लास बोतल अंदर, क्या चाहिए? After the candle blew out, candle के बुझ जाने के बाद उसमें कुछ गैस रह जाता है, वो इंडिकेट करता है कि the presence of some component in the air. अब एयर में कोई कंपोनेंट है जो कि डज not support burning है, जिसके कारण कैंडल के जलने में उसका कोई योगदान नहीं है, कोई सपोर्ट नहीं है, उसी कंपोनेंट हम लोग कहते हैं nitrogen. The major part of air which does not support burning is called nitrogen. तो एयर में आपका अब तक आप लोगों ने क्या देखा? वाटर वेपर है, ठीक है, ऑक्सीजन हम लोगों ने देख लिया, और ये आपका नाइट्रोजन है। नाइट्रोजन आपका बर्निंग में सपोर्ट नहीं करता है, बट ऑक्सीजन बर्निंग में सपोर्ट करता है। यानी कोई चीज़ जलेगा, किसी चीज़ को जलाने के लिए हमको क्या चाहिए, कौन सा गैस चाहिए? Oxygen. Must remember this. Nitrogen doesn't play any role in burning, nitrogen का यूज नहीं है बर्निंग में। अब जो नेक्स्ट कंपोनेंट है जो हमारा एयर, जो मिक्सचर एयर ऑफ मिक्सचर में है, तो अगला कंपोनेंट क्या है? Carbon dioxide. कभी कभी देखिए जब हम लोग रूम बंद करते तो हम लोग सफोकेशन होता है, ठीक है। मान लीजिए रूम को बंद कर दिया, कुछ जल रहा है रूम में, कुछ जला कर सब दरवाज़ा को खिड़की को बंद कर दिया, देखिए आपको सफोकेशन होगा, आपको घुटन सा महसूस होगा। तो घुटन क्यों महसूस होता है चलिए समझते हैं।
वो चीज़ यहाँ बताया जाए कि in a closed classroom, in a closed room, if there is some material that is burning, you may have felt suffocation. This is due to excess carbon dioxide that may be accumulating in the room as the burning continue.
क्योंकि जब हम लोग सब बहुत ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड एक्यूमुलेट होने जमा हो जाएगा, उससे क्या होगा, आपको सफोकेशन फील होगा।
कार्बन डाइऑक्साइड क्या करता है, <clears throat> एक स्मॉल अमाउंट में एयर में रहता है, ठीक है। जो कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज़्यादा नहीं रहता, मान के चलिए कि 1 पॉइंट समथिंग, 1 पॉइंट से भी कम रहता है, 0 point something percentage carbon dioxide का रहता है एयर में। Carbon dioxide makes up a small component of air around us. अब से कार्बन डाइऑक्साइड को यूज़ कौन करता है? Plant and animal. Plant and animal, plant and animal consume oxygen for respiration, ठीक है, एंड प्रोड्यूस कार्बन डाइऑक्साइड। जो प्लांट और एनिमल होते हैं वो क्या करते हैं, ऑक्सीजन को कंज्यूम करते हैं रिस्पायरेशन के लिए और क्या प्रोड्यूस करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड। तो कार्बन डाइऑक्साइड बेसिकली कहाँ कहाँ से आता है, तो प्लांट प्रोड्यूस करता है, दूसरा एनिमल प्रोड्यूस करता है। And plant and animal matter also consume oxygen. जब मान लीजिए कोई प्लांट है, चाहे कोई मैटर है, चाहे एनिमल्स को हम जलाते हैं तो जाहिर सी बात है जलेगा तो ऑक्सीजन कंज्यूम करेगा और एंड प्रोड्यूस मेनली CO2 और कार्बन डाइऑक्साइड को प्रोड्यूस करेगा, और कुछ भी और अदर गैसेस भी निकलता है। तो it is advisable not to burn, सूखे पत्तों को मत जलाइए। और जो खेतों में जो डिस्कार्डेड रिमेन्स, यानी कि जो खेतों में धान कटने के बाद जो बच जाता है ना, जो छोटे छोटे टुकड़ा जो होता है उसको भी मत जलाइए, क्योंकि ये आपका एयर पॉल्यूशन को बढ़ाता है। तो बेसिकली क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड जो आपको मतलब कोई चीज़ जब फ्यूल जलता है तो बर्निंग जब हम कोई चीज़ जलाते हैं तो उस टाइम ही कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है। इस पर जब आप इनकम्प्लीट बर्निंग करते हैं, कोई चीज़ सही से नहीं जलेगा तो जाहिर सी बात है कि CO2 produce होगा, नहीं कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होता है।
नेक्स्ट कंपोनेंट ऑफ एयर क्या है आपका, डस्ट एंड स्मोक, यानी कि एयर में आपका डस्ट भी होता है और स्मोक भी होता है।
देखिए जब कोई चीज़ जलता है, ठीक है, जब बर्निंग जो है, बर्निंग से पहले क्या निकलता है, सबसे पहले तो कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगा, CO2 निकलेगा, और बर्निंग से ही आपको डस्ट भी निकलता है, ठीक है, एंड स्मोक भी निकलता है। The burning of fuel also produce smoke. जब हम किसी को जलाते हैं
तो CO2 तो निकल ही रहा और साथ में धुआं भी निकल रहा, ठीक है।
स्मोक के अंदर, स्मोक में क्या होता है, contain a few gases and fine dust particle. Smoke में क्या होता है, उसमें कुछ गैसेस होता है और डस्ट पार्टिकल होता है जो कि हम लोग के लिए बहुत ही हार्मफुल है।
इसलिए आप लोगों ने देखा जो चिमनी होता है वो उसका जो स्मोक निकलने का जो आपका जो चिमनी बनाया जाता है, जो स्मोक एमीटर है जिससे धुआं निकलता है, वो बहुत बड़ा होता है, एकदम ऊपर आसमान में निकलता है। देखिए कितना लंबा होता है। तो उतना लंबा इसलिए बनाता है कि जो धुआं है हम लोगों से दूर रहे, हम लोगों के नाकों के पास ना आए, ताकि वो ऊपर ही ऊपर निकल जाए। और उसका जो हाइट कम रहेगा तो आसपास धुआं फैलेगा तो हम लोगों को फिर दिक्कत होगा। इसलिए ह्यूमन बीइंग को कोई प्रॉब्लम ना हो, तो चिमनी का जो स्मोक एमीटर है उसका लेंथ बहुत लंबा होता है, वो ऊपर की ओर धुआं निकलता है उसका।
That is why you see long chimney in factories. तो जो हार्मफुल स्मोक है वो आपको एंड गैसेस को हम लोगों से take away from our noses but bring closer to the bird flying up in the sky. मतलब कि मान लिया
हम लोग तो सब बच गए, तो आसमान में जो चिड़िया उड़ती हैं उसको थोड़ा सा नुकसान होता है क्योंकि स्मोक ऊपर ही रहता है। तो
जो डस्ट पार्टिकल ये भी हमेशा एयर में प्रेजेंट रहता है।
आप अपने घर में एक एक्टिविटी करके देखिए, आपको डस्ट पार्टिकल दिखेगा।
एक्टिविटी 4 करते हैं जिससे हम लोग डस्ट पार्टिकल को देखते हैं कैसे दिखता है। ये जो एक्सपेरिमेंट अपने घर में भी कर सकते हैं।
मान लीजिए जब धूप निकला ना, सनी सब फाइंड ए सनी रूम, मतलब ऐसा रूम ढूंढे जहाँ जो रूम में धूप आता हो, ठीक है। एक आपको ऐसा रूम लेना है जिस रूम में खिड़की के पास है जो दरवाज़ा है वहाँ से धूप आता हो, वैसे उस टाइप के रूम को सिलेक्ट करना, ठीक है,
अपना स्कूल में या फिर घर में। जितने भी दरवाज़ा है, खिड़की है, सबको आपको बंद कर देना है विथ कर्टन्स। दरवाज़ा खिड़की बंद कर दीजिए और जो पर्दा वगैरह वो सब गिरा दीजिए, ठीक है, ताकि रूम में पूरा अंधेरा हो जाए। सॉरी, देखिए इतना अंधेरा रूम में चाहिए, ठीक है। सब रूम में खिड़की दरवाज़ा बंद कीजिए, पर्दे गिरा, जब आपका पूरा रूम में अंधेरा हो जाएगा तो रूम में या तो कहीं आपको रूम में कुछ कहीं कहीं तो आपको होल होगा, नहीं तो आप एक काम कीजिए, हल्का सा खिड़की को चाहे अपना दरवाज़ा को हल्का सा खोलिए, चाहे हल्का सा छेद कर लीजिए, दो होल कर लीजिए, ठीक है। जैसे यहाँ पर इसमें दिखा रहा होल करके, हालांकि आप होल मत कीजिएगा, हल्का सा दरवाज़ा खोल दीजिएगा साइड से, जहाँ से धूप आ सके। तो इस तरीके से आपको धूप आता हुआ दिखेगा, ठीक है, इस तरीके का। और यहाँ पर आपको बहुत सारा डस्ट पार्टिकल उड़ता हुआ दिखेगा। नहीं तो इसको अगर इसका और एक्सपेरिमेंट कर सकते, मान लीजिए एक रूम में अंधेरा करके आप क्या कर टॉर्च जला दीजिए, तो जो प्रकाश आएगा उसमें भी आप चेक कर सकते हैं, वो भी आपका उसमें डस्ट पार्टिकल दिखेगा। तो ये आपका डस्ट पार्टिकल जो इस एक्सपेरिमेंट में आपको दिख रहा है, और सेम चीज़ यहाँ बताया गया है। हाँ, ओपन the door और विंडो जो फेसिंग the सन, जहाँ से सूर्य की रोशनी आ रही है, उस दरवाजे को खिड़की को हल्का सा खोल दीजिए, ठीक है, ज़्यादा नहीं खोलना, जस्ट ए लिटिल। इस तरीके से allow the sunlight to enter the room only through a slit, हल्का सा साइड से आना चाहिए, पूरा खोल दीजिए तो आपका रूम में रोशनी आ जाएगा। तो रोशनी रूम में नहीं लाना, रूम का अंधेरा को मेंटेन करना है। मीन वाइल आपको क्या करना है, हल्का सा रोशनी, हल्का सा खोल के रोशनी को अंदर आने देना ताकि एक रे ऑफ लाइट आपके रूम में आए, उसमें आपको डस्ट पार्टिकल दिखेगा।
उसमें आपको टीनी शाइनिंग पार्टिकल्स जो दिखेगा, जो सन का जो बीम ऑफ सनलाइट है उसमें आपको दिखेगा, वो उसे पूरा मूवमेंट करता है, मूविंग फॉर्म में दिखेगा। वो सब पार्टिकल्स क्या हैं? वो सब डस्ट पार्टिकल है। During winters you might have observed similar beam of sunlight filter through the tree in which dust particle appear to dance merrily. ठंड का मौसम में क्या होता है, जैसे देखिएगा जो सूर्य की जो रोशनी आती है तो उस समय भी जो डस्ट पार्टिकल होता है चारों तरफ दिखता है, क्योंकि उसमें बहुत सारा ठंड के मौसम में थोड़ा सा फिल्टर हो जाता है, क्योंकि स्मोक वगैरह होता है, स्मोक फॉग वगैरह होता है, इस कारण। This so that air also contain dust particle. इससे पता चलता है एयर क्या आपका एयर में डस्ट पार्टिकल होता है। The presence of dust particle in air varies from time to time and from place to place. जो डस्ट पार्टिकल है उस टाइम टू टाइम और प्लेस टू प्लेस वेरी करता है। माने कहीं पर बहुत ज़्यादा कहीं पर बहुत कम होगा। किसी सीजन में ठंड का सीजन में जो डस्ट पार्टिकल वो कम दिखेगा और गर्मियों के मौसम में आपको ज़्यादा दिखेगा। और जो हम लोग एयर इनहेल करते हैं, हम सांस लेते हैं, उसमें भी डस्ट पार्टिकल होता है। लेकिन हमारा नाक में क्या होता है, जो नोस्ट्रिल में क्या होता है, कुछ नाक में हमारा बाल होता है, ठीक है, और म्यूकस होता है जो एयर को फिल्टर कर देता है, यानी कि जो डस्ट पार्टिकल को रोक देता है और हमारे जो रिस्पिरेटरी सिस्टम है वहाँ पर सिर्फ फ्रेश एयर जाता है। वही चीज़ यहाँ पे है, fine hair and mucus present inside the nose prevent the dust particle from getting into the respiratory system. कभी कभी आपने देखा होगा जो आपके जो मम्मी पापा हैं आपको डांटते हैं, बोलते हैं कि आप कभी भी मुंह से सांस मत लीजिए। जब मुंह से सांस लीजिएगा तो आपको डायरेक्ट जो एयर है अंदर जाएगा और एयर के साथ में डस्ट पार्टिकल भी आपके रिस्पिरेटरी सिस्टम में चला जाएगा। Do you recall being scolded by your parents when you breathe through your mouth? If you do that, harmful dust particle may enter your body. अगर आप मुंह से सांस लीजिएगा तो जो डस्ट पार्टिकल है वो आपके अंदर चला जाएगा। इसलिए जो मम्मी पापा थे आपको हमेशा डांटते थे कि कभी मुंह से सांस नहीं लेना है। तो नाउ हम लोग आते हैं कंक्लूजन में। Now we may conclude air contains some gases like water vapour and dust particle. This gases in air are mainly कौन सा नाइट्रोजन होता है, ऑक्सीजन होता है, small amount of carbon dioxide होता है, ठीक है, and many other gases. However there may be some variation in the composition of the air. Air का जो कंपोजिशन मतलब क्या है, क्योंकि एयर का जो मिक्सचर में कौन कितने अमाउंट में है उसको कहते हैं composition. From place to place we see that air contains, air सबसे अधिक क्या होता है आपका नाइट्रोजन होता है एंड ऑक्सीजन, दोनों मिला के ही आपका 99% आपका नाइट्रोजन प्लस ऑक्सीजन होता है, ऑक्सीजन प्लस नाइट्रोजन। और जो बच गए 1% में बाकी सारा गैस होता है, कार्बन डाइऑक्साइड होता है, मीथेन होता है और भी बहुत सारे गैसेस होते हैं। The remaining 1% constituted by the carbon dioxide and few other gases and water vapour. यानी कि water vapour, carbon dioxide, methane और भी बहुत सारे गैस होते हैं, उससे मिला के 1% होता है।
मेनली क्या होता है आपका नाइट्रोजन ऑक्सीजन होता है। ये देखिए यहाँ पर डायग्राम में दिखाया गया कंपोजिशन, ये आपका ऑक्सीजन है, ये आपका नाइट्रोजन और ये आपका ऑक्सीजन है। ये अप्रोक्स आपका कितना होता है, 78% होता है, और ऑक्सीजन आपका 21% होता है। और जो बाकी गैसेस क्या है, ये आपका 1% होता है। तो इसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड भी आता है, वाटर वेपर भी आता है एंड अदर गैसेस भी आते हैं। और थोड़ा बूझो पहले के बात सुनते हैं हम लोग, बूझो पहले क्या बोलते हैं हमारे। Boojho is asking you why do you think the policeman in figure 11.8 wearing a mask, and figure 11.8 में आते हैं जो पुलिसमैन है ये मास्क क्यों पहना हुआ। Policeman regulating traffic are at a crowded crossing often wear a mask. ये जो मास्क पहना हुआ ताकि ये जो एयर है जो यहाँ पे क्या है, जैसे हमेशा बहुत सारे बाइक आ रहा है, कार आ रहा है, सबका ये सब स्मोक निकल रहा है, ठीक है। यहाँ बहुत सारे डस्ट पार्टिकल, तो उससे अपने आप को बचाने के लिए मास्क पहना। यहाँ पर पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा है, तो जब आप यहाँ पर एयर इनहेल कीजिएगा तो आपके अंदर डस्ट बहुत ज़्यादा जाएगा, स्मोक जाएगा, उस चीज़ से बचने के लिए इसने यहाँ पे मास्क पहना है। क्योंकि ट्रैफिक यहाँ पर ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है, हमेशा गाड़ियाँ आती हैं जाती हैं, तो जाहिर सी बात है धुआं वगैरह बहुत ज़्यादा होगा, डस्ट पार्टिकल बहुत ज़्यादा होगा। तो चूँकि जो एयर में सब मिक्स होता है तो हमको अपने आप को अपने हेल्थ को ध्यान में रखते हुए मास्क पहनना बहुत ज़रूरी है सबके लिए। अब पहेली को क्या परेशानी है भाई, पहेली वांट्स टू नो। अब पहेली क्या जानना चाहती है कि why the transparent glass of window if not wipe off regularly appears hazy. जो आपके जो खिड़की जो दरवाजे हैं जो कांच के होते हैं उसको आप साफ़ नहीं कीजिएगा तो इतना धुंधला क्यों, हेजी क्यों दिखता है। And Boojho wants to know, Boojho वो क्या जानना चाहता है, why during an incident of fire, जब आग लगता है one is advise to wrap woollen blanket over a burning object. देखिए जब भी आग लगेगा तो आपको कंबल से अपने आप को ढक, उससे क्या होता है जो ऑक्सीजन का जो सप्लाई कट हो जाता है। क्योंकि अभी हम लोगों ने पढ़ा कि कोई चीज़ को जलाने के लिए ऑक्सीजन का होना बहुत ज़रूरी है। जब आप कंबल से अपने आप को ढक लीजिएगा, चाहे कहीं भी आग लगा उसको अगर कंबल से ढकेगा तो ऑक्सीजन का जो सप्लाई है वो कट हो जाता है, तो जो आपका जो आग लगा हो वो जल्दी से बुझ जाता है। और जो आपका जो पहली बॉडी के खिड़की का हम लोग साफ़ नहीं करेंगे तो क्या हो जाएगा, हेजी हो जाएगा, मतलब उसमें बहुत सारा धुंधला धुंधला गंदा हो जाएगा, क्योंकि उसमें बहुत सारे डस्ट पार्टिकल गैसेज वगैरह के बैठ जाते हैं। नेक्स्ट है हमारा 11.3, how does oxygen, एक second, how does oxygen become available to animals and plant living in water and soil. जो भी एनिमल या प्लांट जो मिट्टी में रहते हैं, जो पानी में रहते हैं, उनको ऑक्सीजन कहाँ से मिलता है, उनको एयर कहाँ से मिलता है।
तो उसके लिए आपको एक एक्टिविटी करना, एक्टिविटी 5 करना, ठीक है। तो पहले हम देखते हैं कि पानी में एयर कहाँ से मिलता है, एयर में आपका जो पानी है उसमें एयर कैसे रहता है। उसके लिए आपको क्या लेना है, एक मेटल का कंटेनर लेना है, उसमें आपको हीट it slowly, माने ट्राइपॉड स्टैंड, उसको आप गैस के स्टैंड पर रख दीजिए, उसको धीरे से मतलब कि कम आंच पर आपको हीट करना है, ठीक है। जब well before water begins to, जब वाटर बॉयल होना शुरू होगा तो आपको उसको जो इनर सरफेस पे आपको ध्यान से देखना है, ठीक है, क्या आपको दिख रहा है। तो यहाँ आपको क्या दिख रहा है कि जो एयर बबल्स आपको बहुत सारा इसमें दिख रहा होगा, ठीक है, दिख रहा है ना एयर बबल्स इसमें, उसके सरफेस पे सब सारे एयर बबल्स हैं। तो एयर बबल्स आपको क्या बताते हैं, the inner surface क्या है आपका ऑफ the container में, यानी उस कंटेनर के इनर सरफेस पे बहुत सारे आपको एयर बबल दिखेंगे। ये जो बबल्स कहाँ से आते हैं, this bubbles come from the air जो कि वाटर में डिजोल्व है,
यानी कि वाटर जो है उसमें पहले से एयर डिजोल्व, जब हम लोगों ने उसको हीट किया तो स्केप करना शुरू किया, स्केप करने के लिए सोचा तो वो क्या करता है, बबल्स के फॉर्म में दिखता है।
When you heat, जब आप वाटर को हीट कीजिएगा तो टू बिगिन विथ वो एयर डिजोल्व इन the, जो उसमें एयर डिजोल्व वाटर में क्या वो स्केप करना शुरू करेगा, और जब कंटिन्यू हीटिंग रहेगा तो वाटर आपका वेपर में कन्वर्ट हो जाएगा और फाइनली बॉयल होना शुरू हो जाएगा। तो हम लोगों ने चैप्टर 5 में और 6 में पढ़ा था कि animals living in water use the dissolve oxygen in water. जो एनिमल आपके जो वाटर में रहते हैं वो डिजोल्व ऑक्सीजन को यूज़ करते हैं। The organism that live in soil also need oxygen to respire. अब जो ऑर्गेनिज्म आपका मिट्टी में रहता है ना, उसको तो रिस्पायर करना है, तो how do they get the air they need, जो तो उनको एयर कहाँ से मिलता है, तो उसके लिए हम लोग एक्टिविटी 6 देखेंगे, जो एनिमल <coughs> जो मिट्टी में रहते हैं वो कैसे रिस्पायर करते हैं। नेक्स्ट है एक्टिविटी 6। इस एक्टिविटी के थ्रू हमें ये पता चला है कि जो सॉइल है, जो मिट्टी है, मिट्टी में भी ऑक्सीजन होता है। How the oxygen is dissolve in soil, मिट्टी में ऑक्सीजन कैसे कहाँ होता है, कैसे होता है, इन सबको हम लोग समझेंगे इस एक्सपेरिमेंट के थ्रू। तो आपको इसमें करना है कि आपको एक ड्राई मिट्टी, ड्राई सॉइल लेना है बीकर में, ठीक है। Take a lumpy of dry soil, सूखी मिट्टी लेकर आइए, ठीक है, या तो बीकर में तो ग्लास में मिट्टी को रखिए, उसमें पानी डाल दीजिए, ठीक है, और फिर देखिए कि क्या हो रहा। तो यहाँ पे आपको फिगर में दिखा हुआ, देखिए ये मिट्टी है, ये आपका ग्लास टम्बलर है, इसको बीकर बोलते हैं, ग्लास नहीं है, बीकर है। ये देखिए आपका मिट्टी यहाँ पर डाला गया, ठीक है, और मिट्टी में पानी डाला गया है। तो इसमें क्या आपको देखने को मिला, आप क्या ऑब्जर्व जब कीजिएगा तो आपको क्या देखने को मिला कि
इसमें भी सेम फिनोमेना होता है, बबल्स निकलेंगे जब डालेगा मिट्टी में पानी तो क्या निकलेगा, bubbles coming out from the soil. देखिएगा ये बबल इंडिकेट करता है कि air is presence of air in the soil. जब आपने मिट्टी में पानी डाला तो बबल रिलीज हुआ। The presence of bubble indicate that the air is, the presence of bubbles indicate करता है का जो मिट्टी है, जो सॉइल, उसमें एयर डिजोल्व है। जब आप पानी डालिएगा मिट्टी पे तो जो एयर है आपका ना, जो पानी है, it displaces the air को डिस्प्लेस करेगा, जिसको हम लोग बबल के फॉर्म में देखते हैं। दी ऑर्गेनिज्म जो मिट्टी के अंदर में रहते हैं या फिर जो प्लांट रूट्स हैं, जो पेड़ के जो जड़ हैं, वो क्या, वो रिस्पायर करते हैं, इसी एयर से वो रिस्पायर करते हैं। लॉट ऑफ, देखिए बहुत सारा बरस होता है, होल होता है, ठीक है। Lot of burrows and hole form in deep soil by the animals living in the soil. जो एनिमल है जो मिट्टी में रहता है वो क्या करते हैं, मिट्टी में होल कर देते हैं। चूहा होता है, चूहा मिट्टी के अंदर रहता है, वो तो चूहा क्या करता है, मिट्टी में होल कर देता है, तो वहाँ से भी एयर ज़्यादा आता है। स्नेक्स वगैरह और सांप हो गए, तो वो भी बहुत सारे सांप जो मिट्टी के अंदर में रहते हैं तो वो भी अपना घर बनाते हैं, उसमें मिट्टी में होल करके अंदर, बहुत ही अंदर में होल कर देते हैं और आराम से उसमें रहते हैं। तो वो भी एक जरिया है एयर जाने का। तो वहाँ से भी air move in and move out of the soil, वहाँ से भी मिट्टी के अंदर एयर जाता है और आता है। हाउएवर जब बारिश होता है, when it rains heavy, जब बारिश होता है जो वाटर क्या होता है उन स्पेस में भर जाता है। जो उन्होंने होल किया था उस होल में क्या होता है कि एयर भर जाता है। तो उस सिचुएशन में क्या होता है, जो एनिमल जो उसमें थे वो ऊपर की ओर आ जाते हैं और मिट्टी में चले, वो मिट्टी के ऊपर के सतह पे आ जाते हैं। क्योंकि उसको रिस्पायर करना, अंदर में पानी भर गया तो फिर रिस्पायर नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इस जो भी जितना स्पेस था उसमें पानी भर गया तो एयर का कमी हो जाता है। तो रिस्पायर करने के लिए वो बाहर आ जाता है। और यही कारण है कि जो हमारा अर्थ है ना, वो भी आपका बारिश के मौसम में बाहर आ जाता है। Could this be the reason why earthworm comes out of the soil only during the heavy rains?
जब बहुत मूसलाधार बारिश होती है, जब बहुत हेवी रेनफॉल होता है, तो जो आपका जो अर्थवर्म है वो ऊपर की ओर, ऊपर मिट्टी में चला आता है। कभी आपने सोचा है, have you ever wondered why all the oxygen of the atmosphere does not get used up, though a large number of organisms are consuming it? कभी आपने सोचा है कि जो ऑक्सीजन मीन्स ऑक्सीजन पेड़ को भी चाहिए, एनिमल को भी चाहिए, हम लोगों को भी चाहिए, ह्यूमन बीइंग को भी चाहिए, हम लोग सब इतना सारा ऑक्सीजन को कंज्यूम करें फिर भी ऑक्सीजन कभी ख़त्म नहीं हो रहा। तो थोड़ा सोचिए कि आखिर ऐसा एक्चुअली ऑक्सीजन आ कहाँ से रहा, कौन इसको रिफिल कर, who is refilling oxygen in the atmosphere. Atmosphere में ऑक्सीजन कौन रिफिल कर रहा है, कौन ऑक्सीजन बार बार दे रहा है, कहाँ से आ रहा है, सोर्स क्या ऑक्सीजन का है? हम लोग इतना ऑक्सीजन कंज्यूम हो रहा है फिर भी ऑक्सीजन ख़त्म नहीं हो रहा।
नेक्स्ट टॉपिक है हमारा, how is the oxygen in the atmosphere replaced. जो एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन वो रिप्लेस कैसे होता है। चैप्टर 4 में हम लोगों ने पढ़ा था कि फोटोसिंथेसिस, आप याद है हम लोगों ने पढ़ा था फोटोसिंथेसिस क्या होता है। ये एक प्रोसेस जिसके थ्रू फूड अपना जो प्लांट है अपना फूड बनाते हैं। इस प्रोसेस में क्या होता है, plant make their own food, plant अपना खाना बनाते हैं and oxygen is produce along with. जो ऑक्सीजन है is produce during the photosynthesis as a by product. जो प्लांट है खाना ही बनाएंगे और साथ में ऑक्सीजन भी प्रोड्यूस करेंगे। प्लांट खुद भी ऑक्सीजन को कंज्यूम करते हैं for respiration, but they produce more of it than they consume. Plant जितना ऑक्सीजन को कंज्यूम करते हैं उससे कहीं ज़्यादा वो प्रोड्यूस करते हैं। That is why we say plant produce oxygen. इसलिए हम लोग कहते हैं कि जो प्लांट है हमारा वो ऑक्सीजन को प्रोड्यूस करता है। अब एनिमल्स बिना ऑक्सीजन के या बिना प्लांट के नहीं रह पाएगा। तो the balance of oxygen and carbon dioxide, जो बैलेंस है आपका ऑक्सीजन का एंड कार्बन डाइऑक्साइड का एटमॉस्फेयर में, ये मेंटेन कैसे होता है? Maintain through respiration in plant and animal and by the photosynthesis in plant. जो हम लोग रिस्पायर करते हैं ना, जो रिस्पिरेशन होता है प्लांट में और एनिमल में और फोटोसिंथेसिस, इन तीनों के थ्रू क्या आपका जो CO2 and oxygen को बैलेंस किया जाता है। तो इससे पता चलता है कि जो प्लांट और एनिमल वो एक दूसरे के ऊपर इंटरडिपेंडेंस है।
प्लांट एनिमल में, एनिमल प्लांट पे डिपेंड करता है।
We can now appreciate how important air is for life on earth. जो एयर वो कितना इंपॉर्टेंट है, एयर लाइफ मीन्स अर्थ पर लाइफ के लिए एयर कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अब हम लोग समझ सकते हैं। Are there any other use of air?
Air का हम लोग कुछ और यूज़ कर सकते हैं। Definitely there are multiple use of air. चलिए कुछ देखते हैं। तो आपने सुना होगा विंड मिल के बारे में। ये देखिए आपका विंड मिल। अब विंड मिल का क्या फंक्शन है? जो विंड मिल जब एयर चलता है ना, जब विंड आता है तो विंड मिल के जो ब्लेड्स हैं वो रोटेट करते हैं। तो विंड मिल हम लोग कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं? ट्यूबवेल से वाटर निकालने के लिए, ठीक है ना, drawing water from the tubewells and to run flour mill, यानी जो आटा चक्की है उसको चलाने के लिए हम लोग विंड मिल यूज़ करते हैं। विंड मिल इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करने के लिए भी हम लोग यूज़ करते हैं। और जो आपका एयर, ये कहाँ यूज़ होता है? Air help in parachute, sailing yacht and gliders and aeroplane वगैरह जो होता है उनके मूवमेंट में भी एयर का यूज़ होता है। जो आपके बर्ड्स हो गए हैं, जो पक्षी हो गए हैं, चमगादड़ हो गया, बैट्स हो गया, जो इंसेक्ट कीड़े मकोड़े हो गए, can fly due to the presence of air. Air के प्रेजेंस के कारण ये लोग आकाश में उड़ पाते हैं। Air also help in dispersal of seeds, seeds के डिस्पर्सल में और पोलन ग्रेन के ट्रांसफर में ये सब एयर हेल्प करता है। Air plays an important role in water cycle में भी एयर का इंपॉर्टेंट रोल होता है।
ये आपका कुछ कीवर्ड्स है। एटमॉस्फेयर क्या है? ये एक्चुअली हमारा अर्थ के चारों तरफ एक एयर का लेयर बना हुआ है, ठीक है। ये एयर का लेयर है, जो एयर का जो लेयर है इसको कहते हैं ब्लैंकेट ऑफ एयर कहते हैं, ठीक है। इसको अलग कलर से दिखाते हैं। ये जो बना हुआ है ना अर्थ के चारों तरफ, ये एयर एक एयर का लेयर है, इसको ही कहते हैं हम लोग atmosphere. Carbon dioxide, composition of air means कि एयर में कौन कौन गैसेज है। एयर में क्या आपका वाटर वेपर है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, डस्ट पार्टिकल है, मीथेन है, और भी बहुत सारे गैसेस आपके एयर में मिलेंगे। ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, स्मोक और विंड मिल का यूज़ आपको अभी मैंने आपको बताया।